दोस्तों, आज हम करने वाले हैं delhi dl.ed diet entrance exam के लिए सोशल साइंस के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आज दोस्तों आप लोग इसे एक प्रकार से टेस्ट मान लीजिएगा और आप सभी स्टूडेंट दोस्तों चेक कीजिएगा कि कितने क्वेश्चंस का आंसर आपको पहले से पता था, ठीक ना। और आप लोग अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा, ठीक ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है दोस्तों, दांडी यात्रा जिसे हम इंग्लिश में दांडी मार्च के नाम से जानते हैं, कितने दिन तक चली थी? तो ये यात्रा दोस्तों टोटल 24 डेज तक चली थी। 1930 में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट कहाँ से शुरू किया था? तो साबरमती आश्रम से। और समाप्त कहाँ हुआ था? तो दा-, दांडी में जाकर, ठीक है ना। महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन सा था? तो इसे दोस्तों हम चंपारण सत्याग्रह के नाम से जानते हैं। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी जी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का क्या नाम है? Indian opinion. गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? जवाहरलाल नेहरू जी। किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? तो इस कॉलेज का नाम है दोस्तों सामल दास कॉलेज भावनगर, ठीक है ना। बिहार में तीन कठिया पद्धति के तहत कितने भागों पर नील की खेती करना अनिवार्य था? तीन बटे बीस भाग पर, ठीक है ना। और गांव में दोस्तों हम खेतों को कट से नापते हैं, आप में से कुछ स्टूडेंट को पता होगा। देखिए गांधी जी ने किस सत्याग्रह में सिविल डिसोबीडियंस का प्रयोग किया था? तो इस सत्याग्रह को हम चंपारण सत्याग्रह के नाम से जानते थे। दोस्तों गांधी जी जो है ना अफ्रीका में 21 वर्ष तक रहे थे, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो 1924 के बेलगांव में जो हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया किस घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है ना। असहयोग आंदोलन किस पर शुरू किया गया था? 1920 में। किसके बुलावे पर दोस्तों गांधी जी अफ्रीका गए थे? अब्दुल्ला के बुलाने पर, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी, क्वेश्चन नंबर 14 का। राजकुमार शुक्ला किस गांव के निवासी थे? तो ये दोस्तों मुरली बरहवा के निवासी थे, ठीक ना। ऑप्शन ए, ए इसका सही आंसर होगा। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से किस वर्ष लौटे थे? 1915 में। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 9 अगस्त 1942। भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ था दोस्तों 9 अगस्त 1942 को। गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार रहे? तो इसका सही आंसर होगा एक बार। गांधी जी ने पहला जनभाषण कहाँ दिया था? वाराणसी में, ठीक है ना। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो ये था प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल। गांधी इरविन समझौता दोस्तों कब हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा 5 मार्च 1931, 5 मार्च 1931, ठीक है, याद कर लीजिएगा। दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर महात्मा गांधी को ट्रेन से बाहर फेंका गया था, गांधी को ट्रेन से बाहर फेंका गया था। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों पीटर मारित्सबर्ग। थोड़ा यहाँ पर लग सकता है थोड़ा हिंदी में कुछ नाम में मिस्टेक किया गया होगा, ठीक है ना। पीटर मारित्सबर्ग तो ये नाम तो सुना नहीं है आज तक, पर हो सकता है सही हो, ठीक है ना। ये एक बार आप लोग कंफर्म कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी पर मुकदमा कहाँ में चलाया गया था, या फिर हो सकता है कहाँ पर चलाया गया था, ठीक है ना, या फिर हो सकता है कहाँ चलाया गया था, तो मोतिहारी में, ठीक है ना। गांधी जी 1917 में चंपारण की यात्रा की थी, किसके अनुरोध पर? ये दोस्तों आपने जो है ना एक द इंडिगो, हाँ इंडिगो चैप्टर क्लास इलेवेंथ में है या ट्वेल्थ में, मैं भूल गया, लेकिन इस चैप्टर में आपने पढ़े होंगे। राजकुमार शुक्ला के बारे में भी हमने पढ़ा था और दोस्तों इसमें जो है नील की खेती के बारे में भी हमने पढ़ा था, ठीक है ना। तो देखिए राजकुमार शुक्ला के अनुरोध पर ही गए थे, ये आपको पता है, ठीक है ना, क्योंकि दोस्तों राजकुमार शुक्ला जो है ना गांधी जी के पीछे पीछे चले गए थे, पता नहीं कलकत्ता, थोड़ा थोड़ा याद है मुझे। गांधी जी को बापू की उपाधि किसने दी थी? जवाहरलाल नेहरू जी ने, ठीक ना। किस घटना ने गांधी जी को भारत के स्वतंत्रता संग्राम के क्षेत्र में लाकर खड़ा किया था? तो इस घटना को दोस्तों हम जलियांवाला बाग घटना के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं यहाँ पर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी बरदौली, ठीक है ना, option B Bardoli. Next question, Gandhi Irwin समझौता किससे संबंधित है? तो ये दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट से संबंधित है, ठीक है ना। गांधी जी को सर्वप्रथम सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों सुभाष चंद्र बोस जी ने। देखिए कई बार दोस्तों एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चलाया गया था ना, इसमें कितने डिमांड्स रखे गए थे, गांधी जी ने इरविन के सामने कितने डिमांड्स रखे थे? तो टोटल ग्यारह डिमांड्स रखे थे, ठीक है ना। और देखिए डांडी मार्च के बारे में भी पूछ लिया जाता है कि कब प्रारंभ किया गया था, तो 12 मार्च 1930 को प्रारंभ किया गया था, टोटल 24 डेज लगे थे, ठीक ना। और समाप्त हुआ था 5 अप्रैल 1930 को। और किस लिए, तो ये तो आपको पता ही है दोस्तों, नमक पर जो है कुछ ज़्यादा ही जो है कर लगा दिया गया था। और आप सभी जानते हैं दोस्तों नमक की कितनी ज़रूरत होती है, क्योंकि उस टाइम पे अगर देखा जाए तो लोग दोस्तों आज भी नमक रोटी भी खा लेते हैं, और जब दोस्तों नमक पर ही कर लगा दिया जाएगा तो एक गरीब इंसान के पास और क्या बचेगा ऑप्शन खाने के लिए, सोच सकते हैं आप लोग, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें ये बनता है कि टोटल कितने मील की दूरी तय की थी, तो मील में अगर पूछा जाए तो 241 और किलोमीटर में पूछा जाए तो 388 किलोमीटर, याद रखिएगा। अगर 390 भी है ऑप्शन में तो उसे सिलेक्ट कर लीजिएगा, अगर 388 ना हो तब ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। और 24 दिन लगे थे ये आपको पता। और शुरुआत कहाँ से हुआ था, तो साबरमती आश्रम से, और समाप्त हुआ था दांडी में, ठीक है। सोचिए दोस्तों, जिन्होंने भारत को आज़ाद करने में अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी थी, ठीक है ना, और वही व्यक्ति कुछ ही दिन जी सके अब इसी स्वतंत्रता में, ठीक ना, उसी का नाम है दोस्तों राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, ठीक है ना। तीस जनवरी 1948 को महात्मा गांधी जी इस दुनिया को अलविदा कह दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों प्रथम गोलमेज सम्मेलन। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले थे, ठीक है। ये दोस्तों आपने क्लास ट्वेल्थ में हिस्ट्री में पढ़े हैं, क्योंकि मुझे भी याद है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया था? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों 388 किलोमीटर। महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना कब की थी? जब वे दोस्तों इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका यात्रा कर रहे थे, ठीक है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा। दांडी गुजरात के किस जिला जिला में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों नवसारी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है ना। गांधी जी की आत्मकथा का क्या नाम है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option D, experiment with my truth और नवजीवन, ये दोनों हैं, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है गांधी जी कितने सहयोगियों के साथ दांडी की यात्रा की थी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों टोटल 78।